So hey guys, welcome back to our channel again तो अपनी में को 3-4 साल की जन्नी में बेस्ट एक्साइज मिली है बिगनर और इंटरमेडियेट के लिए जो आप अपने वाकवड में फॉलो कर सकते हो जिससे आपको जादा पाइदा होगा तो जैसे बहुत है ना कि सिंगल मसल करें, डबल मसल करें फिर पुश पुल लेक की फॉलो करें तो मैं बोदाओंगा आपके लिए बेस्ट एक्साइज क्या हो सकते हैं और मैं क्या करता हो तो आप उस हिसाब से आईडिया ले सकते हो तो मैं इतने टाइम से वरकाट कर रहा हूँ तो मैं अब मैं एक push pull leg series follow कर रहू हूँ ने अब इसे खुछ का plan मना एक पहले मैं weak parts करता हूँ वह लग बात है बड़ पुश pull leg तो हम push work out से start करेंगे अपना So guys work out start करने से पहले मैं कुछ ऐसी ही rotation वाली movement और stretching type करता हूँ तो आपको भी करनी चाहिए और जरूरी भी है क्योंकि body को पता लग जाएगा कि आप weight lift होने वाला और इससे injuries भी हमको बहुत कम chances रहेंगे injury होने के इसलिए आप भी करो और ये अपने rotator cuffs के लिए ये भी जरूर movement करो अपने work out से पहले Monday, Tuesday, Wednesday को push pull leg खतम होता है और Thursday, Friday, Saturday को push pull leg फिर से लगता है Thursday को जो push pull leg लगता है उसमें जो Monday को exercise की होती है उससे थोड़ी सी different होती है जादा फरक नहाता बट आप कर सकते हो मैं हफते में हर muscle को दो बार target करता हूँ तो start करते हैं उपने push work out से जो किया है flat bench press मैं इसके चार सेट करता हूँ फर्स बॉब में तीन working set करता हूँ तो आप देख सकते हो अपनी screen पे कैसे करना है और अगली बार जब मैं फिर से push मेरा work out आता है तो मैं flat dumbbell press करता हूँ तो आप यह भी try कर सकते हो कि एक बार rod से bench press किया तो इसे भी आप कर सकते हो तो second exercise है मेरी incline dumbbell press जो कि मैं करता हूँ तीन set जादा नहीं करता हूँ फूल range of motion के साथ करना आप सारी exercise को भी half range of motion के साथ में करना better mind muscle connection के साथ करना जिससे आपको अच्छा muscle mind connection हो और पूरा feel करके failure rate करना और अच्छे से wraps निकालना और second जो मैं अगली बार करता हूँ तो मैं cable flys करता हूँ incline bench वैसे dumbbell flys करते है मैं cable flys करता हूँ क्यूंकि dumbbell flys से में को वो इतनी feel नहीं है जो cable flys से feel आती है incline dumbbell bench पे incline bench पे cable से flys वो में को जादा feel आती है तो मैं double flys नहीं करता हूँ cable flys करता हूँ incline bench पे और third exercise है मेरी citrate cable flys इसके में चार सेट करता हूँ citrate cable flys के यह भी मैं वो pack flys वाली मिशीन पे नहीं करता हूँ और जो अगली बार मैं करता हूँ वो करता हूँ मैं decline dumbbell press decline bench पे dumbbell press या फिर body dips और उसके साथ super set push ups का वो मैं अगले हफते करता हूँ तो वैसे थोड़ा सा चेंज करता हूँ मैं मिलब अगले हफते की exercise में जो अगले हफते नहीं मिलब इसी हफते की exercise में जब थरस देखो फिर से push pull like start होगा तब से थोड़ा पहुद चेंज करता हूँ मैं जादा चेंज नहीं करता हूँ तीन exercise करेंगे हम chest की दो exercise करेंगे हम shoulder की और दो exercise करेंगे हम triceps की क्योंकि triceps biceps से जादा बढ़ा हमसल है तो इसलिए triceps की दो जरूरी है आपकी आपकी उपर है फूर्थ exercise है मेरी आर नौल डंबल प्रेस जो कि आप देख सेक्टा अपनी screen पर मैं इसके प्यार सेट करता हूँ first light weight से फिर थोड़ा heavy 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 करके तो अगले अफते मैं upright rose करता हूँ और अगर अपने frame बढ़ी करनी है ना आपने shoulders और पूरी back की तो फिफ्ट exercise सबसे important है ये तो करना ही करना अपने workout में side raises सबने की होगी में front जादा ट्रेन नहीं करता है क्यों chest करते हैं तो side raises करता हूँ मैं cable side raises और अगली बार जब push आता है तो मैं double side raises करता हूँ बंडे को मैं cable side raises और sixth exercise है अपनी फिर मेरा shoulder में उसका नहीं करता हूँ इसके मेरी ट्राइसेप की close grip bench press close grip bench press को काफी effective लगती है हमारे ट्राइसेप को बहुत बड़ा गंदे में इसके में चार सेट करता हूँ फर्स्ट ऐसे ही warm up tight उसके बार ती वाकिंग सेट तो आप यह ट्राइक कर सकते हो तो आप स्क्रीन पर देख सकते हो और अगली बार जब मैं six exercise करता हूँ थस देगो push series में तो वह करता हूँ में skull crushers वह आप भी change कर सकते हो और मैं push pull leg series ही बनाऊंगा सिरफ और लास्ट exercise में करता हूँ आपने tricep को shape देने के लिए row push down जो कि आप screen देख सकते हो row push down के करता हूँ मैं तीन सेट जो में tricep को अच्छे shape देती है और काफी effect करती हो और काफी अच्छी shape देती है में tricep को row push down तो पूरे week मैं अपने हर muscle को दो बाट target करता हूँ तो I hope आपको मेरी वीडियो पसंद आई होगी तो आपने फ्रेंड के साथ share करूँ ताकि उसको भी fitness journey में help मिले और वो बटके ना किसी plan के लिए तो नॉर्मल सा plan है कोई वो खतनाक plan है आप यह फॉलो करो औ ट्राइगर और मुझे कमेंट करके बताओ कि कैसा लगा मैं ताओ आप से पुल्व अकाउट के साथ तब तक लिए बाए बाए बाए